हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. आज मैं आपके लिए बहुत ही अच्छी और मैजिकल रेमेडी लेकर आई हूँ, जो कि आपने आज से पहले यूज़ नहीं किया होगा। और हाँ, ये इतना ज़्यादा इफ़ेक्टिव नुस्खा है कि आपकी एज कोई भी हो, चाहे आप बच्चे हो या आपकी उम्र ज़्यादा हो गई हो, कोई भी एज के हो, उन सभी के लिए इफ़ेक्टिव है। बहुत ही अच्छा रिजल्ट देगा ये, या फिर कह सकते हैं कि ये एक मैजिक के जैसे वर्क करेगा। और बहुत ही इजी रेमेडी है, सभी चीज़ें आपको अपने घर में ही मिल जाएंगी ईज़िली। और हाँ, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, इससे आपका प्यार झलकता है और हमारा मोटिवेशन थोड़ा सा अप हो जाता है। तो लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले आपने लेना है एलोवेरा जेल का पत्ता, यानी कि एलोवेरा लीफ। ज़्यादातर हम सभी के घर में एलोवेरा होता ही है, अगर आपके पास नहीं है तो आप मार्केट वाला यूज़ कर सकते हो। और अब हमने इसे छोटे पीसेस में कट कर लेना है। ये देखिए, मैंने इसको छोटे छोटे क्यूब्स में कट कर लिया है। अब हमने लेना है लोहे की कढ़ाई। अगर लोहे की कढ़ाई है तो बेस्ट है, नहीं तो आप कोई भी ले सकते हो। अब हमने गैस ऑन कर देनी है और सिम गैस में ही रखना है। और जो हमने एलोवेरा के लीव्स कट किए थे वो हमने डाल देने हैं। और एक आप मैशर की हेल्प से इसको दबाकर इसका जेल निकाल लीजिए, अच्छी तरह से मैश कर लीजिए जितना हो सके, ताकि इसकी पूरी गुडनेस हमें मिल सके और हमारे बालों पर अच्छी तरह से वर्क कर सके प्रॉपर वे से। तो अच्छी तरह से मैश कर लीजिए। तो ये देखिए, यहाँ पर मेरा मैश हो चुका है अच्छी तरह से। अब हमने एक मिनट के लिए इसको ऐसे ही रहने देना है। ये पूरा जेल फॉर्म में आ गया है। अब वन मिनट हो चुका है हमें इसको कुक करते हुए। अब हमने इसमें डालना है कोकोनट ऑयल। यहाँ पर मैं वन बाउल कोकोनट ऑयल डाल रही हूँ। आप यहाँ पर चाहे तो ज़्यादा बना सकते हो, आप वन बाउल की जगह टू बाउल डाल सकते हो। लंबे टाइम तक ये सेफ़ रहता है, कोई भी इशू नहीं है। तो आप अपने अकॉर्डिंग बना लें, उसी हिसाब से आप ऑयल डालें। और अगर आप ऑयल ज़्यादा या कम करते हो तो उसके अकॉर्डिंग ही आपको और सभी चीज़ें भी ज़्यादा या कम करनी पड़ेंगी, इस बात का आप खास ध्यान रखें। तो चलिए अब हम डालते हैं और सभी इंग्रेडिएंट्स जो कि हमारे इस नुस्खे को और भी ज़्यादा पावरफुल बना देंगे। और ध्यान रखिए कि हमने गैस सिम ही रखनी है, इसको आप हाई फ्लेम में ना करें। तो अब हम इसमें डालेंगे आलमंड ऑयल, यानी कि बादाम का तेल। यहाँ पर मैंने टू टीस्पून आलमंड ऑयल डाला है। आलमंड ऑयल काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल होता है, ये हमारे बालों को काला, लंबा, घना तो करता ही है और साथ ही साथ ये हमारे बालों को जड़ से मजबूत करने के लिए भी काफ़ी हेल्पफुल होता है। तो चलिए अब हम डालते हैं इसमें नेक्स्ट इंग्रेडिएंट, जो कि है Methidana. यहाँ पर मैंने वन टीस्पून Methidana डाला है।
यह हमारे ग्रे हेयर पर बहुत ही अच्छी तरह से वर्क करता है और उसको जड़ से काला बनाता है। तो यहाँ पर मैंने Methidana डाल दिया है और जब Methidana डाला है तो साथ ही साथ हमने इसमें डालना है kalonji सीड्स, यानी कि अनियन सीड्स, और इसको कई लोग ब्लैक सीड्स भी बोलते हैं। ये भी मैंने वन टीस्पून डाला है और अब हमने इसको अच्छी तरह से मिक्स कर देना है। और साथ ही साथ ये जो हमने एलोवेरा जेल की पत्ती डाली है उसको भी प्रेस करते रहना है, अच्छी तरह से दबाते रहें कि इसका जो बचा कुचा जेल है वो निकल जाए और ये अच्छी तरह से पक जाए। और अब हमने इसमें डालना है हाफ टी स्पून यानी कि आधा चम्मच कैस्टर ऑयल, अरंडी का तेल। ये मैंने आधा चम्मच इसलिए डाला है क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा गर्म होता है, तो इसकी क्वांटिटी मैंने कम ही रखी है। अब आपने इसमें लास्ट चीज़ डालनी है जो कि है आंवला पाउडर। तो इसमें वन टीस्पून आंवला पाउडर डाल दीजिए और अब इसको अच्छी तरह से मिक्स कर दीजिए। अगर आपके पास आंवला पाउडर नहीं है तो आप सूखे आंवला या भृंगराज पाउडर, नीम पाउडर, नहीं तो आप कत्था पाउडर भी डाल सकते हो। ये सभी चीज़ें एक पावरफुल कॉम्बिनेशन बनाते हैं जो कि हमारे ग्रे हेयर के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होता है और हमारे ग्रे हेयर को जड़ से काला बनाते हैं। हमें इसी तरह एलोवेरा जेल की पत्तियों को प्रेस करते हुए अच्छी तरह से इसको दबाते हुए पकाना है पाँच मिनट तक के लिए। और ध्यान रखिएगा कि जो गैस की फ्लेम है वो लो ही हो, नहीं तो ये जल सकता है। और अब हमने गैस की फ्लेम ऑफ कर देनी है, मगर ध्यान रखिए कि इसको हमने थोड़ी देर तक के लिए चलाते रहना है क्योंकि कढ़ाई अभी भी बहुत ज़्यादा गर्म है और हमारा आंवला पाउडर जल सकता है, तो इसको थोड़ी देर के लिए चलाते रहें अच्छी तरह से ताकि ये जले नहीं। और ध्यान रखें कि हमें पाँच मिनट से ज़्यादा गैस को ऑन नहीं रखना है, इसको ऑफ़ कर दें, नहीं तो हमारी और सभी चीज़ें जल सकती हैं, हमारा तेल जल सकता है। और अब हम इसको किसी छन्नी से या तो फिर आप कह सकते हो कि किसी जाली से ढक करके रख देंगे पूरे दो से तीन घंटे तक के लिए, ताकि इसका जो भी इन्फ्यूज़न है पूरी तरह से इसमें आ जाए इस ऑयल में। तो ये देखिए दो से तीन घंटे हो चुके हैं और अब हम इसको अच्छी तरह से पहले मिक्स कर लेंगे, मिला लेंगे। और अब हमने इसको छान लेना है किसी छन्नी की हेल्प से। और ध्यान रखें कि हमने इसको धीमी आंच पे ही पकाना है, गैस तेज़ नहीं करनी है क्योंकि हमारा ऑयल जल जाएगा और इसकी पूरी प्रॉपर्टीज़ ख़त्म हो जाएंगी। तो धीमी आंच में ही पकाएं। और अगर आप गैस का यूज़ नहीं करना चाहते हो तो आप इसको सीधे सनलाइट में भी पका सकते हो, तेज़ धूप में पकाएं और इसमें कांच की बॉटल का यूज़ करें, सभी चीज़ें डालें, उसको वन वीक तक एटलीस्ट आप धूप में रखें, तेज़ धूप में, तो ये अच्छी तरह से आपका ऑयल बन करके तैयार हो जाएगा। और उसको छान लें और फिर यूज़ करें। तो देखिए कितना अच्छा ऑयल बन करके तैयार हुआ है, ऑयल बिल्कुल भी नहीं जला है और इसके इंग्रेडिएंट ब्लैक हुए हैं, वो भी आंवला पाउडर की वजह से।
ये मैजिकल ऑयल बन करके हमारा तैयार है, एकदम ज़बरदस्त ऑयल है। इसको आप अपने बालों पर यूज़ कीजिए और आपके बाल जड़ से काले होंगे, मगर इसमें टाइम लगेगा। ये नहीं है कि आप आज लगाए हो तो कल आपके बाल काले हो जाएंगे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। किसी भी चीज़ में ऐसा पावर नहीं होता है, सिर्फ केमिकल डाइज ही होती हैं जो कि आपके बालों को झटपट काला कर देती हैं। तो आप इसको एटलीस्ट वन मंथ तक यूज़ कीजिए, उसके बाद आप खुद ही रिजल्ट देखिएगा। इसको बच्चे और बड़े दोनों यूज़ कर सकते हैं, इसमें कोई भी इशू नहीं है कि हाँ इसको बच्चे नहीं लगा सकते हैं। ऐसा हमने कोई भी केमिकल नहीं डाला है, एकदम नेचुरल चीज़ों से बना है, तो इसमें कोई भी इशू नहीं है, सभी इसको यूज़ कर सकते हैं। और वीक में आप दो से तीन बार लगाएं और आप इसको हफ्ते में दो से तीन बार लगाना ना भूलें, तभी ये अच्छी तरह से प्रॉपर रिजल्ट देगा आपको वन मंथ के अंदर ही। अगर आप इसको एक से दो बार यूज़ करते हो तो आपको रिजल्ट भी लेट मिलेगा, तो आप इसको दो से तीन बार यूज़ कीजिए, तभी आपको वन मंथ के अंदर अंदर रिजल्ट मिलेगा। अब हमने इसको स्टोर कर लेना है एक एयर टाइट कंटेनर में। इसको आप आराम से पच्चीस से तीस दिनों तक के लिए स्टोर करके यूज़ कर सकते हो। तो इस ऑयल को आप बनाइए और यूज़ करके हमें बताइए कि आपको इसका रिजल्ट कैसा मिला। हर तरह से ये ऑयल आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। आपके बालों को ये काला करेगा, लंबा करेगा, घना करेगा और शाइनी करेगा, सब देखते रह जाएंगे। और अगर आपके बाल सफ़ेद नहीं हैं तभी भी आप इस ऑयल को यूज़ कर सकते हो, इससे आपके बाल जल्दी सफ़ेद नहीं होंगे। और अगर आपने काफ़ी ऑयल्स ट्राई कर लिए हैं तो आप इस ऑयल को ज़रूर ट्राई करें, ये हंड्रेड परसेंट आपको इफ़ेक्टिव रिजल्ट देगा। आई होप गाइस आप सबको आज की वीडियो काफ़ी अच्छी लगी होगी, तो लाइक ज़रूर करें और कमेंट करके हमें बताएं कि आपको रिजल्ट इसका कैसा मिला। और हाँ, अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हो तो सब्सक्राइब करते वक्त नोटिफिकेशन बेल दबाना बिल्कुल भी ना भूलें, इससे आपको हमारे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। और वीडियो को शेयर करना भी बिल्कुल भी ना भूलें। तो मिलते हैं आपसे अच्छी और न्यू वीडियो के साथ। Till then take care and thanks so much guys for watching this video. Bye bye.